अस्सलामुअलैकुम, good morning friends, welcome to my YouTube channel. और कैसे हैं आप सभी? इंशाल्लाह आप सभी खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सभी को सेहतमंद रखे, आप सभी अपने अपने घरों में अपनी अपनी फैमिली के साथ खुश रहें, आबाद रहें। और जो बे औलाद हैं अल्लाह ताला उन सभी को नेक औलाद से नवाजे, आमीन सुम्मा आमीन। तो अभी हो रही है सुबह के नाश्ते की तैयारी और आज नाश्ते में मैं बनाने जा रही हूँ जी वेज पुलाव सेवइयों का, चावल का नहीं। तो कल मैंने मिक्स वेज बनाई थी, तो थोड़ी थोड़ी सी सब्जियां मैंने बचा ली थी, पत्ता गोभी बचा लिया था थोड़ा सा और गाजर बचा ली थी, शिमला मिर्च भी बचा ली थी कि चलो वेज पुलाव बनाएंगे। तो सेवइयों का वेज पुलाव बनाने के लिए सबसे पहले मैंने फ्राई पैन में घी डाला और घी में हमें सेवइयों को रोस्ट करना है। उसके बाद फिर हम इसमें डाल देंगे हल्का सा पानी। बारीक वाली सेवइयाँ हैं ये, अगर आप मोटी वाली सेवइयाँ लेते हो तो उनका भी वेज पुलाव बहुत अच्छा बनता है। मेरे पास बारीक ही रखी हुई थी तो बस उन्हीं का मैं बना रही हूँ। यहाँ पर मैंने फ्राई पैन में थोड़ा सा पानी डाल दिया, ढककर रख देंगे थोड़ी देर। और उसके बाद तब तक मैं सब्जियों का नंबर लूँगी, मतलब हमें सब्जियों को ऑयल में थोड़ी देर फ्राई करना है। ऑयल ज़रूरी नहीं है, आप चाहे तो घी का यूज़ भी कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर घी का ही यूज़ किया है। तो थोड़ा सा घी मैंने और इसमें डाला है, थोड़ा सा मैंने इसमें जीरा डाल दिया। उसके बाद ये देखिए, अब मैंने बारीक कटा हुआ लहसुन अदरक लिया है, थोड़े से मूंगफली के दाने लिए हैं, वो सब इसके अंदर मैंने ऑयल में ऐड कर दिए हैं। साथ में जो हमने सब्जियां कट करके रख रखी थी वो सारी सब्जियां भी मैंने इसमें डाल दी हैं। तो सब्जियों को हमें गलाना नहीं है बिल्कुल भी, इससे सब्ज़ी का जो क्रंचीपन है वो चला जाएगा। तो हम इसमें हल्का सा नमक डालेंगे। सब्ज़ी को हल्का ही फ्राई करना है और उसके बाद जो सेवइयाँ हैं वो सेवइयाँ हम इसके अंदर डाल देंगे। साथ में हम इसमें डालेंगे रेड चिली सॉस भी डालना है थोड़ा सा, अगर आप पसंद करते हैं, आपके बच्चे पसंद करते हैं तो, नहीं तो सोया सॉस डालें आप और टमाटो केचप डाल दें बस थोड़ा सा। इससे ये बहुत ही अच्छा हमारा सेवइयों वाला वेज पुलाव बन जाएगा और बच्चे बहुत मस्ती के साथ खाएंगे, अच्छा लगेगा बच्चों को, पसंद भी आएगा क्योंकि हमने इसमें टमाटो केचप भी डाला है, साथ में सोया सॉस डाला है। हमारे बच्चे सब्जियां खाने में बहुत नाटक करते हैं और हम लोगों की ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम रहती है, तो हम लोगों को ऐसा ही करना चाहिए, थोड़ी थोड़ी सी सब्जियां बचा कर रख लेना चाहिए और वेज पुलाव बना देना चाहिए। वैसे चावल का भी बनता है वेज पुलाव, लेकिन चावल वाला जो वेज पुलाव है उसमें थोड़ा सा टाइम लग जाता है, सेवइयों वाला फटाफट बन जाता है। तो जी अली भले ही कितना भी बड़ा हो गया हो, लेकिन आदत वही है अभी भी, मतलब थोड़ा सा प्लेट में नाश्ता ज़रूर छोड़ना है। कहते हैं ना, माँ बाप के लिए बच्चे कितने भी बड़े हो जाएं लेकिन वो फिर भी छोटे ही रहते हैं। तो वो नाश्ता मुझे फिर बच्चों की तरह उसे खिलाना पड़ता है।
तो ये देखिए हमारे अली का लंच बॉक्स तैयार हो चुका है। टमाटो केचप मैंने अंदर डाला है इसके, फिर भी कह रहा है कि मम्मी ऊपर से थोड़ा सा टमाटो केचप आप और डाल दें, अच्छा लगेगा। तो फिर मैंने और डाल दिया इसके लिए। अली स्कूल जा चुका है और इधर अब मैं खाने की तैयारी कर रही हूँ। तो आज खाने में बनाऊँगी जी दाल बाटी, और दाल वही फ्राई वाली, मतलब फ्राई दाल बनेगी तो इसका मतलब समझ लीजिए आप उस दिन घर में बाटी ज़रूर बनेगी। साथ में करौंदी की मीठी वाली लौंजी भी बनेगी, खट्टी मीठी जो लौंजी बनती है वो भी बनेगी। तो पहले बाटी का आटा लगाना है, दाल तो बस फ्राई करना बाकी है, उबाल ली थी मैंने दाल, और इधर मैं करौंदे की लौंजी बना रही थी। जब से जी मैंने अपना ये चैनल स्टार्ट किया है तो चैनल की स्टार्टिंग में ही मैंने आप लोगों से कह दिया था कि आप लोगों की जो भी प्रॉब्लम हो आप कमेंट के थ्रू मेरे चैनल पर आकर बता सकते हैं। और तब से लेकर अब तक मैंने इस सिलसिले को बरकरार रखा है। मैं आप लोगों के कमेंट्स पढ़ने के लिए टाइम निकालती हूँ, पढ़ती हूँ, और आप लोगों के दिलों का हाल मुझ तक पहुँच जाता है। मैं समझ जाती हूँ कि किसके कौन सी परेशानी चल रही है, और फिर मैं खुद भी दुआ करती हूँ और अपने व्यूवर्स से भी आपकी परेशानी दूर करने के लिए कहती हूँ कि भाई आप लोग भी दुआ कीजिए। तो इसी सिलसिले में जी अभी जो मेरा परसों वाला व्लॉग गया है तो उसमें जब मैंने एक कमेंट पढ़ा तो उस कमेंट को पढ़ने के बाद मुझे बहुत दुख हुआ, मुझे बहुत रोना भी आया। और कोई भी माँ जिसके घर में बेटी है वो भी रोएगी इस कमेंट को पढ़कर, उसको भी सच में रोना आ जाएगा। कमेंट ही कुछ इस तरीके का था। तो कमेंट था जी अशरफ खान जी का। पहले मैं आप लोगों को कमेंट पढ़कर सुना देती हूँ। तो अशरफ खान जी ने कमेंट किया था कि बाजी मेरी बहन अक्षा का डिवोर्स हो गया है, अम्मी पैरालाइज पेशेंट है और अब्बू बेड पर है। हमारी बहन की जॉब लग गई थी लेकिन बाद में छूट गई। हमारी बहन बहुत ज़्यादा परेशान है, रोती रहती है। अल्लाह ताला कोई ज़रिया ऐसा कर दे कि उसकी वापस जॉब लग जाए। डॉक्टर ने स्ट्रिक्टली मना किया है कि ये बात मम्मी को बिल्कुल भी नहीं बताई जाए क्योंकि मम्मी पैरालाइज पेशेंट है तो वो ये सदमा बर्दाश्त नहीं कर पाएंगी। तो आप दुआ करना कि अक्षा की ज़िंदगी सुधर जाए। तो अशरफ खान जी, जैसे आपकी बहन अक्षा है, अक्षा की तरह ही काफ़ी बहन बेटियां हैं, इनकी कहानी भी यही है, इनके साथ भी यही हो रहा है। ख़ुद मैंने देखा है हमारे मिलने जुलने वालों में भी कई लोग ऐसे हैं जिनकी बेटियों के साथ ये कहानी दोहराई जा रही है। मतलब कि उनकी बेटियों को डिवोर्स दे दिया जाता है। शादी के कुछ महीने ही होते हैं, साल भर भी नहीं होता, कुछ महीने, एक दो महीने ही वो अपने ससुराल में रुक पाती है, उन्हें डिवोर्स दे दिया जाता है। और कई घरों में ये भी देखा है कि एक बीबी के रहते हुए शौहर दूसरी बीवी भी कर लेता है। इन सब के पीछे एक वजह ये भी रही है कि हम लोग सोचते हैं कि चलो हमारी लड़कियों की पढ़ाई ख़त्म हो गई, जॉब लगे या ना लगे कोई बात नहीं, हमारी लड़की पढ़ी लिखी तो है ना, तो अच्छी फैमिली मिल गई, अच्छा घर मिल गया, अच्छा रिश्ता मिल गया, बस उसकी शादी कर देते हैं। और शादी के कुछ टाइम बाद ही देखते हैं कि हमारी लड़की लौट कर भाई हमारे घर ही आ जाती है।
कि होना ये चाहिए कि हमें अपनी लड़कियों को उनके पैरों पर खड़े होने देना चाहिए। उनकी जॉब लग जाए, उसके बाद आराम से उनकी शादी कर दे, ताकि कोई परेशानी भी आए किसी भी तरीके की। तो हम ये तो कह सकते हैं ना कि हमारी बेटी तो अपने पैरों पर खड़ी है, खुद कमा खा रही है, कह सकते हैं जी इस चीज़ को। पहले की बात अलग थी, पहले जी लड़कियों की शादी अठारह, उन्नीस, बीस साल में कर देते थे ज़्यादातर माँ बाप। लेकिन अब जिस तरीके का टाइम चल रहा है, जैसी हवा चल रही है, उसको देखते हुए माँ बाप का दिल गवारा ही नहीं देता। माँ बाप को लगता है, लड़कियाँ खुद कहती हैं कि नहीं हमें पढ़ना है, हमें जॉब करना है, उसके बाद ही फिर शादी करते हैं। इस चक्कर में लड़कियों की एज भी अच्छी खासी हो जाती है। लेकिन मेरे हिसाब से ये ठीक है, लड़कियाँ कम से कम अपने पैरों पर तो खड़ी हो जाए ना। और हमारे एक मिलने वाले हैं जी, उन्होंने अपनी लड़की को ज़्यादा पढ़ाया लिखाया नहीं, सिर्फ टेंथ पास करवाया था और उसके बाद उसकी शादी कर दी थी। लड़की को हुनर सिखाया था, सिलाई का काम आता था और ससुराल वालों ने उसे छोड़ दिया। उसके बाद वो तब से देखिए सिलाई का काम कर रही है और जैसे तैसे अपना खर्चा खुद उठा लेती है। सिलाई के कपड़े आते हैं उसके पास सिलने के लिए। लेकिन अगर उसे पढ़ाते उसके माँ बाप तो हो सकता है उसकी कहीं ना कहीं जॉब लग जाती। वैसे भी आज के टाइम पर लड़कों से ज़्यादा लड़कियों की जॉब लग रही है। इन सब बातों के पीछे मेरा मतलब यही है कि जहाँ तक हो सके हम अपनी बेटियों को पढ़ाएं, उनकी जॉब लगने के बाद ही फिर उनकी शादी के बारे में सोचें। और जॉब लगते ही तो देखिए फिर कैसे हमारी लड़कियों के लिए रिश्ते दौड़े दौड़े आते हैं, एक से एक अच्छे अच्छे रिश्ते। मैं अपनी बहन अक्षा से यही कहना चाहूँगी कि अक्षा तुम दिल छोटा मत करो, अल्लाह ताला बहुत बड़ा है, सब्र रखो, सब्र का फल मीठा होता है। और अल्लाह ताला से मैं तुम्हारे लिए ज़रूर दुआ करूँगी कि जल्द से जल्द तुम्हारी जॉब लग जाए। और मेरे जितने भी व्यूवर्स हैं उनसे भी मैं यही कहना चाहूँगी कि मेरी बहन अक्षा के लिए प्लीज़ आप लोग भी दुआ करना। जब मैंने ये चैनल शुरू किया था तो मुझे पता भी नहीं था कि मेरी एक प्यारी सी यूट्यूब की फैमिली भी बन जाएगी। तो देखते ही देखते मेरी प्यारी यूट्यूब फैमिली बन गई और उस फैमिली में देखिए कोई मेरी बहन है, कोई मेरा भाई है, मतलब बहुत प्यारी सी ये मेरी फैमिली है। आप लोग कमेंट्स करके अपनी अपनी परेशानी मुझे बताते हो और कई बार देखिए मुझे कोई परेशानी होती है तो मैं भी ब्लॉग के थ्रू आप लोगों को बताती हूँ कि मेरे घर में ये प्रॉब्लम चल रही है। तो आप लोग भी देखिए कहते हैं कि Saina जी हम आपके लिए दुआ करेंगे अपनी नमाज में, हर नमाज में, कि आपकी साथ जो भी परेशानियाँ हैं वो दूर हो जाए, आपकी मुश्किल आसान हो जाए। तो बस यही होती है जी फैमिली और इतना ही प्यार मुझे आप लोगों का चाहिए। तो अभी शाम का टाइम है, स्कूल से आई थी मैं, तो आज बहुत दिनों में मैं टिंडे लेकर आई हूँ। काफ़ी दिन हो गए टिंडे खाए हुए, तो मन हो रहा था कि भरमा टिंडे बनाऊंगी। अब यहाँ पर जब टिंडे देखूँ ना मैं तो बड़े बड़े साइज़ के ही टिंडे मिल रहे थे, जबकि भरमा टिंडे हम बनाते हैं तो वो छोटे छोटे टिंडे हैं ना, वो अच्छे लगते हैं भरमा टिंडे के हिसाब से। तो अब क्या करूँ, मिल ही नहीं रहे ऐसे टिंडे, तो जैसे मिले मैं वो लेकर आ गई।
साथ में कुछ मसाले ख़त्म हो रहे थे और विम बार साबुन है, कुछ चुटपुट मतलब ऐसे ही सामान थे। अब मेरे हस्बैंड रहते हैं यहाँ पर तो उनसे मंगा लेती हूँ, लेकिन वो जब नहीं रहते तो कई सामान ऐसे होते हैं जो ख़त्म हो जाते हैं, वो तो मुझे ही लेकर आने होते हैं। और सच बताऊँ तो अकेले रहकर कई बार हम लोगों को ज़िम्मेदारी का एहसास भी हो जाता है कि किस तरीके से हम लोगों को कौन सा सामान लेना है, कैसे ख़रीदना है, क्या है, क्या भाव चल रहा है किस सामान का, मतलब ये सब हम लोगों को काफ़ी हद तक आइडिया हो जाता है और वैसे नहीं होता आइडिया। भुट्टे भी लेकर आई थी तो बस एक भुट्टा खाऊंगी और आज रात का खाना कैंसिल। स्कूल से आने के बाद अगर मैं थोड़ा बहुत नाश्ता कर लेती हूँ फिर मैं रात को खाना नहीं खाती। आजकल ज़्यादातर यही हो रहा है कि मैंने रात का खाना एक तरीके से बंद कर दिया है, भूख ही नहीं लगती है क्योंकि हल्का फुल्का नाश्ता हो ही जाता है। ले लेती हूँ कुछ व्यूवर्स के नाम जिन्होंने दुआएं करवाई हैं। फ़ातिमा उस्मान है, अक्षा है और शबनम जी हैं। तो जी आप सभी लोगों के लिए मैं अल्लाह ताला से अपनी हर नमाज़ में दुआ करूँगी कि आप लोगों की जो भी परेशानियाँ हैं अल्लाह ताला उन परेशानियों को जल्द से जल्द दूर करे। अल्लाह ताला जी सबको अपनी हिफ्ज़ में रखे, सबकी जायज़ तमन्नाएँ पूरी करें। जाते जाते एक बार मैं फिर आप लोगों से कहूँगी कि आप लोग मेरी बहन अक्षा के लिए दिल से दुआ करना कि अल्लाह ताला उन्हें मुसीबतों से बचाए, जो भी परेशानी उनकी लाइफ में चल रही है वो परेशानी जल्द से जल्द दूर हो जाए। बस उनकी पूरी फैमिली परेशानी में मुब्तला है एक तरीके से, अल्लाह ताला उन्हें जल्द से जल्द इस परेशानी से उबार दे बस। और जी ये था मेरा आज का वीडियो, आप लोगों को कैसा लगा आप लोग मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। बस इसी के साथ आज के इस वीडियो का मैं यहीं पर एंड करती हूँ। आप सभी अपना और अपनी पूरी फैमिली का बहुत बहुत ख्याल रखिएगा, हम सभी को दुआओं में याद रखिएगा। आप लोगों से मिलती हूँ फिर से मेरे एक नए अच्छे से वीडियो के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।